जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Delta Defence Academy. जैसा कि आप सभी जानते हैं, NDA की प्रैक्टिस हम लोग कर रहे हैं, 40 डेज तक ये प्रैक्टिस चलेगी। कल antonyms की वीडियो हमने शूट की थी, बट because of something वो अपलोड नहीं हो पाई थी, इंटरनेट की शायद प्रॉब्लम हो रही थी। सर ने वो अभी अपलोड कर दी है, 1 आवर पहले ही अपलोड हुई है, तो उसे आप जाकर देख लीजिए, वहाँ पर antonyms की प्रैक्टिस वहाँ से आप कर सकते हैं। आज जैसा कि हमने डिस्कस किया था अपनी स्ट्रेटेजी में कि एक दिन antonyms डिस्कस करेंगे, एक दिन synonyms और एक दिन इडियम एंड फ्रेजेस। तो हम आपके लिए आज लेकर आए हैं synonyms. क्या लेकर आए हैं बच्चों? synonyms, यानी कि पर्यायवाची शब्द, इनको हम हिंदी में बोलते हैं, यानी सिमिलर वर्ड्स हम करेंगे। एक ऑप्शन होगा आपके पास, यानी एक क्वेश्चन होगा और उसके चार ऑप्शंस होंगे। आपको देखना होगा कि मोस्ट अप्रोप्रिएट जो सिनोनिम है उस वर्ड का वो क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए बच्चे। First question, please do not interfere with my work. Please do not interfere with my work. Interfere का मतलब क्या होता है? <clears throat> इंटरफेयर का मतलब क्या होता है बेटा? इंटरफेयर का मतलब होता है किसी काम से छेड़खानी करना, किसी काम से छेड़खानी करना। मान लीजिए कोई इंसान कुछ काम कर रहा है और आप उसको बार-बार डिस्टर्ब कर रहे हो या फिर क्या कर रहे हो, उसके काम में इंटरफेयर कर रहे हो, यानी किसी चीज में इंटरवीन करना। क्या करना? इंटरवीन करना, किसी काम के साथ छेड़खानी करना। तो क्वेश्चन कह रहा है please do not interfere with my work, यानी कि मेरे काम के साथ कोई भी छेड़खानी मत करो। ऑप्शन से चेक करते हैं। कॉपी, कॉपी का मतलब क्या होता है बेटा? किसी चीज को कॉपी करना, बिल्कुल ही गलत ऑप्शन हो जाएगा ये तो। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है? वस्तु, कोई चीज, ये भी बिल्कुल गलत ऑप्शन हो जाएगा। हेल्प, हेल्प का मतलब क्या होता है? मदद, बिल्कुल गलत ऑप्शन हो जाएगा। मेडल, मेडल का मतलब बेटा बताइए क्या होता है? मेडल का मतलब होता है किसी चीज में इंटरवीन करना, किसी चीज में इंटरफेयर करना। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? मेडल। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बेटा बात? चलिए next question, I possess a new red bicycle. I possess a new red bicycle. Word आपको दिया हुआ है पजेस। पजेस का मतलब होता है बेटा किसी चीज को ऑन करना, किसी चीज का होना। यानी मेरे पास एक क्या है, एक नई रेड बाइसिकल है, या फिर कोई चीज मिलना, get, to get something. I possess a new red bicycle, यानी कि मुझे एक नई रेड बाइसाइकिल मिली है या मेरे पास है, मैं उसका ऑनर हूं। वांट का मतलब क्या है? वांट का मतलब होता है किसी चीज को चाहना। फाइंड का मतलब किसी चीज को ढूंढना। टेक का मतलब किसी चीज को लेना। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑन, यानी ऑप्शन नंबर बी यहां पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बेटा। Next, स्ट्राइव फॉर नहीं, ये होगा for excellence. Strive for excellence, strive for excellence word है आपका स्ट्राइव। क्या मतलब होता है बच्चे स्ट्राइव का? स्ट्राइव का मतलब होता है कोशिश करना, यानी एक्सीलेंस के लिए कोशिश करो, यानी किसी भी काम को अगर आप कर रहे हो तो बिल्कुल अच्छे तरीके से करो, उसमें परफेक्शन तक पहुंचो। यानी अगर आप तैयारी भी कर रहे हो, चाहे NDA की कर रहे हो, चाहे cds की तैयारी कर रहे हो, तो उस तैयारी में आप परफेक्शन तक पहुंचो, तभी तो आप सेलेक्ट हो पाओगे। तो यहां पर स्ट्राइव का मतलब है किसी चीज की कोशिश करना। क्या करना बेटा? कोशिश करना। कॉपरेट विद अदर्स, यानी दूसरों के साथ कॉपरेट करके चलना, बिल्कुल गलत है। बी पेशेंट, यानी कि क्या रखना, बहुत ज्यादा सब्र रखना, बिल्कुल गलत ऑप्शन। पे वेल, यानी कि बहुत ही अच्छा कहीं से क्या लेना, पैसा लेना। मान लीजिए आप कोई जॉब करते हैं, the company is paying well for that job, तो इसका मतलब क्या है कि जो काम आप कर रहे हैं उसके लिए कंपनी आपको अच्छा खासा पैसा दे रही है, तो बिल्कुल गलत ऑप्शन है। मेक एफर्ट्स, यानी कि कोशिश करना, सबसे सही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा यहां पर स्ट्राइव का, make efforts, to make efforts, to make efforts for excellence. Excellence के लिए क्या करना, कोशिश करना। Let's move to the next question, and the next question is his efforts at helping the poor are laudable. अब बच्चे यहां पर हम क्या कह रहे हैं, जो उसके एफर्ट्स हैं, क्या है उसके एफर्ट्स जो हैं, किस काम के लिए हैं, टू हेल्पिंग द पुअर। ये पूरी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी गरीब लोगों की ये बात कर रहा है। यहां पर द लग गया, यानी डेफिनेट आर्टिकल हमने लगा दिया, तो पूरी कम्युनिटी जो गरीब लोग हैं उनकी यहां पर बात हो रही है कि जो उसके एफर्ट्स हैं गरीब लोगों को हेल्प करने के लिए आर लाउडेबल। लाउडेबल का मतलब क्या होता है बेटा, एप्रीशिएबल। क्या होगा, एप्रीशिएबल, जिनको हम एप्रीशिएट करें, यानी कि जिनकी बड़ाई की जाए, जगह जगह पर कहा जाए कि भाई ये जो गरीबों की मदद कर रहा है ये बहुत अच्छा काम कर रहा है, उसे हम बोलते हैं एप्रीशिएट करना, यानी लाउडेबल। ऑप्शंस चेक करते हैं बेटा। गुड, अच्छा, बिल्कुल गलत है। सिंसियर का मतलब क्या होता है आपका, ईमानदारी से किसी काम को करना, सिंसियरिटी से किसी काम को करना। वेलकम, स्वागत, बिल्कुल ही गलत ऑप्शन है तीनों। यानी प्रेज वर्दी, यानी किसी चीज को एप्रीशिएट करना, क्या करना, एप्रीशिएट करना, इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी लाउडेबल का मतलब किसी चीज को प्रेज करना भी होता है बेटा, किसी चीज को प्रेज करना। मान लीजिए कोई बहुत अच्छा काम कर रहा है तो सभी लोग क्या करते हैं, उसको प्रेज करते हैं, है ना, एप्रीशिएट करते हैं कि बहुत अच्छा वो काम कर रहा है। क्लियर है? तो लाउडेबल का मतलब क्या होता है, प्रेज वर्दी।
Next question, he is very impulsive in everything he does. He is very impulsive, यानी कि वो जो भी काम करता है, वो जो भी काम करता है उसमें वो बहुत ज्यादा क्या है, इंपल्सिव है। इसी वर्ड का मतलब हमें निकालना है। वो जो भी काम करता है उस काम को लेके वो बहुत ज्यादा इंपल्सिव है। इंपल्सिव का मतलब बच्चे क्या होता है? इंपल्सिव का मतलब होता है बिना सोचे समझे कोई काम करना, यानी जल्दबाजी में, जल्दबाजी में किसी काम को कर देना, without thinking anything about it, उसके बारे में कुछ भी नहीं। अब कई लोग होते हैं बहुत ज़्यादा इंपल्सिव होते हैं, बहुत ज़्यादा भावुक भी होते हैं, वो किसी भी काम को सोचे समझे बिना करने लग जाते हैं, यानी उसके प्रॉज एंड कॉन्स नहीं देखेंगे कि इसका क्या फ़ायदा होगा, इसका क्या नुकसान होगा, वो सीधा उस काम को करने के लग, लग जाएंगे। किसी ने बता दिया उस काम को करने के लिए लग गए, है ना। तो ऐसे लोगों के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, इंपल्सिव पर्सन का यूज़ करते हैं। क्या करते हैं, इंपल्सिव पर्सन की बात करते हैं, जो जल्दबाजी में हर काम को करे, बिना सोचे समझे किसी काम को कर रहा हो। चलो फर्स्ट ऑप्शन चेक करते हैं, डेलिबरेटली, बिल्कुल गलत ऑप्शन है। डेलिबरेटली का मतलब जानबूझकर किसी काम को करना। डेलिबरेटली का मतलब क्या होता है, जानबूझकर किसी काम को करना, सोच समझकर। वेरी, वेरी का मतलब क्या है, सावधानी से, यानी सतर्क होकर किसी काम को करना। तो बिल्कुल ही उल्टा हो जाएगा भाई। इंपल्सिव हम कह रहे हैं कि वो बिना सोचे समझे कोई काम कर रहा है, वेरी हम कह रहे हैं कि सोच समझ के सावधानी से किसी काम को कर रहा है। इंप्रेसिव, इंप्रेसिव का मतलब क्या है बच्चे, ऐसा काम जिससे कोई इंप्रेस हो जाए, यानी बहुत ही अच्छा काम कर दिया, इंप्रेसिव काम कर दिया। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, रैश। रैश का मतलब जल्दबाजी में, रैश राइडिंग बोलते हैं ना, बहुत गंदी बाइक चलाता है, बहुत रैश बाइक चलाता है ये तो, यानी रैश का मतलब होता है जल्दबाजी में बिना सोचे समझे किसी काम को करना। तो यहां पर इंपल्सिव का जो सही ऑप्शन, सही सिमिलर वर्ड हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बेटा, वेरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वेरी हो जाएगा। Let's move to the next question. He is employed in an ordnance factory. He is employed, यानी वो कहां पर जॉब करता है, उसे कहां पर एम्प्लॉयमेंट मिला हुआ है, एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में उसको एम्प्लॉयमेंट मिला हुआ है। क्या मिला हुआ है बच्चे, एम्प्लॉयमेंट कहां पे मिला हुआ है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री। अब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, जैसे हम देहरादून की बात करें तो देहरादून में क्या है, देहरादून में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का मतलब क्या होता है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का मतलब होता है आर्म्स एंड एम्यूनिशंस, यानी कि जहां पर हथियार बनाए जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोलते हैं।
कर लिया सभी ने कॉपी ये। ऑर्थोडॉक्स, ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है रूढ़िवादी, यानी कि जो पुरानी बातों पर ही बिलीव करके चल रहा है, अभी जो पुराने हमारी चीजें थी उन्हीं पर ही बिलीव करता हुआ जा रहा है, ऑर्थोडॉक्स है, हिल ही नहीं रहा है उन बातों से। क्लियर है बच्चे बात? चलिए next question, drink only tepid liquids, यानी केवल और केवल टेपिड लिक्विड्स ही पीने हैं आपको। कभी-कभी डॉक्टर आपको सलाह देता है कि आपको फीवर हो रखा है, गुनगुने पानी का यूज कीजिए, यानी कि ल्यूक वार्म वाटर का आपको यूज करना है, जो ज्यादा ना गर्म हो ना ज्यादा ही ठंडा हो। तो टेपिड का मतलब भी क्या होता है, हिंदी में अगर मैं इसको लिखूं तो गुनगुना, हो सकता है आपकी भाषा में इसको कुछ और बोलते हो, यानी ल्यूक वार्म, ना ज्यादा ठंडा ना ही ज्यादा क्या गर्म। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, option number A, lukewarm ही आपको दिया हुआ है, तो इसका टेपिड का मतलब होता है ल्यूक वार्म। स्लाइटली कोल्ड यानी थोड़ा ठंडा, वेरी हॉट, वेरी हॉट का बहुत ज्यादा गर्म, वेरी कोल्ड बहुत ही ज्यादा ठंडा पानी। तो टेपिड का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ल्यूक वार्म। टेपिड वाटर अगर हम कहें, टेपिड वाटर अगर हम कहें तो इसका मतलब क्या है, lukewarm water, lukewarm water. Clear है बच्चे? साथ के साथ स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना, या आप नोटबुक बना लीजिए, 40 डेज तक आपको कंटिन्यूअसली हम वोकैब कराएंगे, तो उस वोकेबलरी की नोटबुक में आप क्या करेंगे, इन वर्ड्स को नोट करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, NDA में आए हुए वर्ड्स हैं, कोई cds में आया हुआ वर्ड है, कुछ नए वर्ड हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके exam के लिए। क्लियर है बच्चे बात? ज़्यादा हार्ड वर्ड्स नहीं आते हैं, बहुत नॉर्मल से वर्ड आते हैं, डेली यूजेस, डेली जो आप यूज करते हैं वही वर्ड आपको दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका, although the boys in his class were naughty, he never resorted to corporal punishment. मान लीजिए कोई टीचर है आपकी क्लास में, है ना, और उस टीचर की क्लास में जितने भी बच्चे हैं वो सभी क्या हैं, बहुत ज़्यादा नॉटी हैं, यानी कि शरारत बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन फिर भी उसने कभी भी किसी को कॉर्पोरल पनिशमेंट नहीं दी आज तक भी। क्या नहीं दी? Corporal punishment. अब यही वर्ड का मतलब हमें निकालना है, कॉर्पोरल का मतलब क्या होता है बच्चे? फिजिकल। क्या होता है? Physical punishment. Physical punishment का मतलब क्या है? यानी चाहे उसने डांट दिया, मान लीजिए कोई बच्चा बात कर रहा है तो टीचर ने उनको डांट दिया, मुंह से कुछ बोल दिया, कभी भी लेकिन उन्हें फिजिकली थप्पड़ नहीं लगाया, डंडे से नहीं मारा, कभी भी उन्हें फिजिकल पनिशमेंट नहीं दी। तो कॉर्पोरल का मतलब क्या है बच्चे? फिजिकल। क्या मतलब हो जाएगा इसका? फिजिकल। हार्श का मतलब क्या होता है? बहुत ही निर्दयी तरीके से किसी को मारना पीटना, हार्श, क्रूअल।
उसके बाद फिजिकल, ये ऑप्शन बिल्कुल ही क्या हो जाएगा आपका, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अनजस्ट का मतलब क्या है? अनजस्ट का मतलब अन्यायपूर्ण। देखो एक होता है जस्ट, जस्ट का मतलब केवल भी होता है, क्या होता है? केवल। लेकिन एक जस्ट का मतलब बच्चे क्या होता है? जस्ट का मतलब होता है न्यायपूर्वक। क्या होता है? न्यायपूर्वक। और अनजस्ट का मतलब क्या हो जाएगा? अन्यायपूर्वक। क्लियर है बात? चलिए ये भी गलत और जनरल ये भी बिल्कुल गलत हो जाएगी कि जनरल पनिशमेंट भी नहीं दी है। Next question, she adjusted quite well with her husband's idiosyncrasies. Idiosyncrasies आपका वर्ड क्या है? इडियोसिंक्रेसीज, यानी उसने एडजस्ट कर लिया जो उसके हस्बैंड की इडियोसिंक्रेसीज थी उनके साथ एडजस्ट कर लिया उसने, बहुत आराम से एडजस्ट कर लिया, बहुत अच्छे से एडजस्ट कर लिया। तो इडियोसिंक्रेसीज का मतलब क्या है बच्चे? इडियोसिंक्रेसीज का मतलब होता है जो अजीब हरकतें होती हैं, अजीब हरकतें। मान लीजिए किसी इंसान की शादी हुई है ना, किसी लड़की की शादी हुई और उसकी शादी एक ऐसे लड़के से हो गई जिसकी हरकतें बड़ी अजीब किस्म की हरकतें थी। कैसी? बिल्कुल अजीब किस्म की, यानी कि लड़की ने ऐसा उसे एक्सपेक्टेड नहीं था कि ये इस तरह की हरकतें करता है। तो इडियोसिंक्रेसीज का मतलब क्या होता है? पिक्यूलर हैबिट्स, अजीब हरकतें, है ना। बैड हैबिट्स बिल्कुल गलत है, वीकनेस कमजोरी बिल्कुल गलत है, स्टूपिड मैनर्स बिल्कुल गलत है। तो यहां पर क्या हो जाएगा? इडियोसिंक्रेसीज का मतलब होता है हैबिट्स से, और हैबिट्स भी कैसी? पिक्यूलर, अतरंगी हरकतें बिल्कुल, है ना, पागलों जैसी हरकतें, एकदम अजीब हरकतें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, he is quite parsimonious by nature. Parsimonious का मतलब क्या होता है बच्चे? पैरसिमोनियस का मतलब है बहुत ज्यादा इकोनॉमिकल होना। इकोनॉमिकल का मतलब जानते हो? जैसे कि हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स होते हैं, अगर उनके पास हंड्रेड रुपीज़ हैं तो वो चाहते हैं कि टेन ही रुपीज़ खर्च हों, नाइन्टी रुपीज़ वो क्या कर लें, सेव कर लें। यानी कि बहुत सोच समझ कर जो इंसान खर्च करते हैं वो क्या कहलाते हैं? पैरसिमोनियस बाय नेचर। उनका नेचर कैसा होता है? पैरसिमोनियस होता है बच्चे, इकोनॉमिकल। तो क्रूअल तो हो नहीं सकता, क्रूअल का मतलब तो निर्दयी होता है, क्रूअल का मतलब बारबेरियस भी होता है, निर्दयी। स्पेंड थ्रिफ्ट, स्पेंड थ्रिफ्ट का मतलब तो खर्चीला होता है, ये तो इसका एंटोनियम हो जाएगा, बहुत ज्यादा खर्चीला होना। हॉटी, हॉटी का मतलब क्या होता है आपका? घमंडी, ईगोइस्टिक। तो ये भी गलत ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल। ऑप्शन नंबर डी माइजरली यानी कंजूस जिसको हम बोल सकते हैं। तो इकोनॉमिकल, जो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल इंसान होगा, जो हर बात पे पैसे बचाने की सोचेगा, उसको हम क्या बोल देते हैं? कभी-कभी कंजूस बोल देते हैं, माइजरली नेचर का हम उसको बोल देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? इसका सही सिमिलर वर्ड बच्चे यहाँ पर क्या हो जाएगा? पैरसिमोनियस का माइजरली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? माइजरली।
तो फटाफट से इनको रिवाइज कर लेते हैं एक बार, है ना, जैसा पिछली वीडियो में हमने किया था कि पहले हम सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, एक क्विक रिवीजन इनका करेंगे, ताकि ये सेशन इतना ज़्यादा आपके लिए फ्रूटफुल रहे कि अगर आप 30 मिनट्स की वीडियो देख रहे हो तो बाद में जाकर आपको इसे लर्न ना करना पड़े, केवल एक बार आप रिवाइज कर लीजिए और यहीं आपके ये लर्न हो जाएंगे बच्चे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं एक बार। प्लीज do not interfere. अब आपको खुद भी जवाब देने हैं, वीडियो को पॉज करना है, खुद भी जवाब देने हैं। Please do not interfere with my work, क्या मतलब होता है इसका? इंटरफेयर का इंटरवीन करना, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, बिल्कुल सही आंसर है, मेडल। क्या मतलब है इसका बच्चे? मेडल मतलब होता है इसका। नेक्स्ट वर्ड है I possess a new red bicycle. क्या मतलब है इसका पजेस का? ऑन, किसी चीज को रखना, किसी चीज का मिलना, get. Next, strive for excellence. Strive का मतलब क्या होता है? स्ट्राइव का मतलब होता है टू मेक एफर्ट्स, यानी कि किसी चीज के लिए क्या करना बच्चे, कोशिश करना। तो स्ट्राइव का सही आंसर क्या हो जाएगा? मेक एफर्ट्स, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर है। His efforts at helping the poors are laudable. Laudable का मतलब क्या होता है? एप्रीशिएबल, जिसको एप्रीशिएट किया जाए, जिसकी बड़ाई हो, जिसके लिए तालियां बजाई जाएं, यानी कि प्रेज वर्दी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। एक सेकेंड, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। He is very impulsive in everything he does, यानी कि वो बहुत ज्यादा क्या है, इंपल्सिव है, बिना सोचे समझे किसी काम को करता है, है ना, एकदम से जल्दबाजी में किसी काम को कर देता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, rash. Six question, he is employed in an ordnance factory. Ordnance factory का मतलब आप जानते हैं, ऑर्डिनेंस का मतलब होता है आर्म्स एंड एम्यूनेशन, जहां पर हथियार बनाए जाते हो, जहां पर क्या बनाए जाते हो बच्चे, हथियार बनाए जाते हो। तो ऑर्डिनेंस का सही ऑप्शन यहां पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। I hope आप सही आंसर दे रहे होंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को पॉज कीजिए और एक बार आंसर दीजिए इसका। ड्रिंक ओनली टेपिड लिक्विड्स, क्या बताया था मैंने टेपिड का मतलब? टेपिड का मतलब होता है गुनगुना। टेपिड वाटर का मतलब क्या है? ल्यूक वार्म वाटर, ना तो ज्यादा गर्म ना ही ज्यादा ठंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसमें, बिल्कुल सही हो जाएगा। Next question, although the boys in his class were naughty he never resorted to corporal punishment. Corporal का मतलब क्या होता है? फिजिकल पनिशमेंट, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा बच्चे, बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि उसकी क्लास में चाहे बच्चे कितने भी नॉटी थे, कितनी भी ज्यादा शरारतें करते थे, पर कभी भी उसने फिजिकल पनिशमेंट उनको नहीं दिया।
Question number 9, she adjusted quite well with her husband's idiosyncrasies. Idiosyncrasies का मतलब क्या बताया था मैंने? अतरंगी हरकतें, है ना, अजीब अजीब हरकतें जो लोग करते हैं उनको क्या बोलते हैं? इडियोसिंक्रेसीज, जो हैबिट्स होती हैं आपकी, peculiar habits. Option number A क्या हो जाएगा इसमें? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Question number 10, he is quite parsimonious by nature. Parsimonious का मतलब क्या होता है? इकोनॉमिकल, यानी जो पैसों को बचाता है, ज्यादा खर्च नहीं करता है। स्पेंड थ्रिफ्ट का मतलब क्या होता है? पैसों को जो उड़ाता है, ऐसे ही खर्च कर देता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर क्या हो जाएगा बच्चे? माइजरली, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये 10 के 10 वर्ड समझ आए होंगे, ये सारे आपको लर्न हो गए होंगे। बार बार जाकर इनको आपको याद नहीं करना पड़ेगा, इसीलिए मैं एक क्विक रिवीजन भी करा देता हूं। बच्चे बहुत मेहनत से वीडियोस को देखना है, इन्हें लिखना है। वोकैब बहुत आती है आपके एग्जाम में, अच्छा खासा पोर्शन आता है वोकैब का, बहुत ज़्यादा मेरे साथ आपको मेहनत करनी है। क्लियर है बेटा बात? नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आएंगे, कल इडियम्स एंड फ्रेजेस हम सीख रहे होंगे, और इतनी शॉर्ट वीडियो रखेंगे, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाएंगे कि हम टाइम वेस्ट करते रहेंगे 2 घंटे में केवल 10 वर्ड्स। हाफ एन आवर की वीडियो होगी, मुश्किल से 26 मिनट या 28 मिनट्स की वीडियो होगी, उसमें आपको 10 वर्ड्स याद कर लेने हैं, ठीक है। तो हाफ एन आवर आप दीजिए इस वीडियो को और 10 वर्ड्स आपको याद करने हैं मेरे साथ साथ। क्लियर है बच्चे? थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले सेशन में। थैंक यू बच्चे।